वेलकम टू आजाद आएस अकैडमी जैसे कि आप लोग को सुचित किया गया है कि आज हम लोग शुरू कर रहा है मध्यपदेश विशेष MPG के शुरू करने वाला है तो आप लोगों को लिंक मिलके होगी आप लोग जल्दी से लाइव आजाईएं मैंने क्लास स्टार्ट कर दी है चले शुरू करते हैं देखे पहले में बात बता दूँ आपको कि MPGK MPPSC के लिए बहुत इंपोर्टन क्यों हो जाता है क्योंकि जब भी आप प्रशासनिक सिवाओं में काम करेंगे नॉमली कहीं भी किसी भी स्टेट में काम करते हो तो आपको मद्वरेश की जी ले और मद्वरेश के कुछ जो तेहसीले हैं मद्वरेश की भाष्याएं हैं मद्वरेश की जनजातियां हैं इन सब चीजों के बारे में आपको नॉलेज रहेगा ताकि आपको काम करने में तो थोड़ा आप मुझे समझेंगे, मैं थोड़ा आपकी समस्याओं को समझूँगा, और धीरे धीरे इसको हम लोग बढ़ते चलेंगे. वैसे तो MPPSC और SI के विगत वर्षों में MPGK से बहुत सारे कॉशन पूछे गए हैं, बहुत सारे बच्चों को समस्याओं होती है, मैंस में, कि सर वो MPGK में, MPK में बनाना होता है, मद्यपदेश PSC के मेंस के अगर आप 1999 से, 1999 से लेकर के 2018 तक के जितने भी मेंस के पेपर होता है, अगर आप MPGK के कॉशन अगर देखते हो, मेंस के, तो आपको कहां कहीं पर भी ऐससा कॉशन नहीं पूछा गया, जहां पर आपको मेंप बनाना हो, तो समस्याओं उसमें नह की बात करें, तो मद्यपदेश भारत का सबसे मद्य का राज्य है, सबसे मद्य का राज्य है, इसके कहीं सारे नाम है, हम लोग देख लेते हैं नाम क्या-क्या है, देखिए, जवाहरलाल नहरू साब ने इसका नाम रखा था, हरदय प्रदेश क्योंकि चुक्कि मद्ध्य प्रदेश बिलकुल मध्ध में इस्तित है इसलिए जवाहल लाल लेहरू को यह बहुत प्यारा राज्य लगा और उन्हें इसको नाम दिया हरदय प्रदेश दूसरा इसका नाम है मद्ध्य प्रदेश से कई सारी नदियों का उद्गम है इसलिए मद्ध्य प्रदेश को एक और नाम दे दिया गया है नदियों का माईका नदियों का माइका प्रदेश यानि यहां से कहीं सारी नदियों का ओरिजिनेशन है जिसमें नर्मदा सबसे महत्पूर्ण नदी है और सबसे ज़्यादा बड़ी नदी जो मदवरेश की मानी जाती है नर्मदा ही मानी जाती है नेक्स पॉइंट की बात करें तो मद्यप्रदेश का एक और नाम जो है वो इसको भोला जाता है सोया प्रदेश सोया प्रदेश क्योंकि आप भी जानते हैं कि पूरे भारत में सबसे ज्यादा सोयबिन का अगर कोई राज्य उत्पादन करता है स्वयबिन का अगर्दस के यह जादा सबसे मुझा करता है वह को सबसे ज्योंटिपरदेश करता हded स्वयबिन का साइंटिफिक नेम हो सकता है कि इस नहीं कि पूचरा सकते हैं ग्लाइसिन मेक्स, स्वैबिन का साइंटिफिक ने, हम लोग आगे बात करेंगे स्वैबिन की, ठीक है, एक और चोथा नाम जो है मद्यप्रदेश का उसकी बात करें, तो यह है जन जातियों का राज्य, जन जातियों का राज्य, चुकि मद्यप्रदेश में सबसे ज़्यादा जन जातियां हैं, पूरे भारत में अगर जन जातियों की संख्या की बात करें, वेसे तो भारत में अनुसूचित जाती और जन जाती दोनों ही हैं, लेकिन भारत में अनुसूचित जाती का प्रतिशत जादा है जबकि मद्यप्रदेश में अनुसूचित जन जाती का प्रतिशत ज्यादा है ठीक है इसलिए इसको बुला आता है जन जातियों का राज्य नेक्स नाम के अगर इसकी बात करें तो इसको बुला आता है आदी मानों की क्रीडा स्थली मद्यप्रदेश राज्य को आदी मानों की क्रीडा स्थली भी कहा जाता है क्रीडा स्थली ठीक है तो यह कुछ पांच नाम मेंने लिखे है मद्यप्रदेश को ह्रदयप्रदेश भी कहा जाता है मद्य प्रदेश को नदियों का मायका भी कहा जाता है मद्य प्रदेश को सोया प्रदेश भी कहा जाता है लाइटिंग आ रही है मद्य प्रदेश को चालो कर दीजिया सी जन जातिव का रज्ज भी कहा जाता है और चुकि मद्यपदेश में अगर आपने नाम सुना है भीमभेटका, तो भीमभेटका वो जगह है जहां पर मानवद्वारा निर्मेत सबसे पुराने शेलाश्रे चित्र हैं, जो कि लगबग 30,000 साल पुराने हैं, अगर देखा जाए कि भारत का इतिहास ही हम लोग पढ़त में मानवद्वारा जो कलाकरतिया शेलाश्रे जो है, वो बहुत पुराने है, 30,000 साल पुराने हैं, मारे मद्यपदेश के भीमभेटका में पाए जाते हैं, इसलिए बोला जाता है कि आदी मानवद्वारा की क्रिड़ास थरी पर बला जाता हैं, कुछ और नाम भी इसको द जो बीडी बनाने के काम आता है, हलाकि वो सही नहीं है, बीडी बहुता खराब चीज होती है, लेकिन फिर भी तेंदुपत्ता जो होता है, वो बीडी बनाने के काम आता है, और भारत में सबसे ज़्यादा तेंदुपत्ते का जो पादन होता है, वो मद्यप्रदेश में हो मध्यप्रदेश को लगू भारत का नाम भी दिया गया है कि से चोटा भरत भी कहते हैं तेंदुपत्ता राज्य का नाम भी दिया गया है मध्यप्रदेश को आदी मानों की कृड़ा इस्थली का नाम भी दिया गया है मध्यप्रदेश को स्वयबिन का सबसे ज़्यादा उत्पाधन होता है मध्यप्रदेश में इसको सोया राज्य भी कहा जाता है मद्यपदेश में जन जातियों की संख्या बहुत जादा है पूरे भारत में सबसे जादा जन जातियों की संख्या है इसलिए मद्यपदेश को जन जातियों का राज्य भी कहा गया है जिसमें भील जन जाती मद्यपदेश में सबसे जादा पाई जाती है आपकी जानकारी के लिए बता दू कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जो जन जाती पाई जाती है उसका नाम है गोंड लेकिन मद्यप्रदेश में गोंड जन जाती दूसरी सबसे बड़ी जन जाती है और भील जनजाती मद्यपदेश में सबसे बड़ी जनजाती है और रही बात गोंड की तो गोंड जनजाती जादातर जो है वो 36 गड़ में पाई जाती है अगर 36 गड़ मद्यपदेश से अलग नहीं हुआ होता तब मद्यपदेश की सबसे बड़ी जनजाती गोंड जनजाती होती है ध्यान रखना बस तो वरतमान में जो मद्यपदेश की सबसे बड़ी जन जाती है वो भील जन जाती है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और भी नाम रखे गए आपको पता होगा कि मद्यपदेश में सबसे ज़्यादा डाइमंड होता है दाइमंड राज्य भी बोलते इसको मद्यपदेश में चुक्कि सबसे लगा डाइमंड होता है इसको डाइमंड राज्य भी बोला जा सकता है दूसरा एक और नाम जो इसको दिया गया है वो दिया गया है सर्वाधिक वनो वाला राज्य सर्वाधिक वनो वाला राज्य सर्वाधिक वनो वाला राज्य चुकि मद्दपरेश में वन के क्षेत्रफल की बात की जाए तो मद्दपरेश वनो के क्षेत्रफल की दस्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य है एसे में इसका एक और नाम रख दिया गया है क्या सरवादिक वनो वाला राज्य तो एक और नाम सामने आ जाता है कि मद्यपदेश में सबसे ज्यादा नैशनल पार्क है देंकि भारत में संपूर भारत में सभी राज्यों के पास लगबग लगबग नैशनल पार्क हैं लेकि यह सारे उभभ नाम है मद्यप्रदेश के मैंने आज आपको 10 उभभता दिया मद्यप्रदेश को क्योंकि यह खासियत मद्य dat पिरसे दोबारा से आरे हैं लेट लुट लाइश लुट क्लाइश जोन करें इनको फिरसे बता दू मैं कि हमने जनरल एक परीचे शुरू किया है в泥ष का और उसमें हम लोग जान रहे थे कि हमद्यप्रदेश को कई सारे उपनाम से जाना जाता है जिसमें मद्वर्देश को हरदय प्रदेश बोला गया 애 कक्वेशन पूचा गया थै कि मद्यप्रदेश को हरदय प्रदेश जो नाम दिया गया है ये किस ने दिया था तो हरदय प्रदेश मद्यप्रदेश को नाम दिया था जवाहर लान लेरू ने और नदियों का उद्गम बहुत ज़्यादा नदियों का उद्गम मद्यप्रदेश से होता है मद्यप्रदेश उसके लावा आदी मानव की कृड़ा इसको कहा जाता है क्योंकि यहां पर मानव दरा निर्मित सबसे पूराने श्यला श्रही मिले हैं भीम भेटका में और इसके लावे भी कहीं सारी पूरा तात्विक चीजे हमें मिली हैं खोच के दोरान और यहां से तो कोशन भी आ गया थ विष्ण वाकनकर जगती थे उन्होंने सबसे पहले इसकी खोच की थी उस खोच करता का नाम तक पुछ लिया गया तो बहुत सीधे सिंपल से कोशन आते हैं प्री में ज्यादा टफ कोशन तो नहीं आते बस समझ जाए है कि डेटा बहुत वास्त हैं और रटना मुश्किल ह इसे हम लोग थोड़ समझ समझ के करेंगे इसको तो आपको नाम मेरे खाल से रट दिया होंगे तेंदु पत्ता इसलिए बोलते हैं बिकॉस आफ तेंदु पत्ता यहां पर सबसे ज़्यादा होता है लगु भारत चोटा भारत कहा गया इसका कोई पर्टिक्लर रीजन तो आधने रही है लेकिन पर्टिक्टि घाएमंद भारत रंड चेले में सबसे जादा नहीं है अब wra उघ्जा गया तो डाइमंद के बारने कोशन भी कोन्सी स्रेनी में बमता है बिजावर श्रेणी जो होती है छट्ट्टानों के इसमें ढमול मिलता है और कोशन भी एक को तो इसका काफी अच्छा impact आएगा तो आपको जो answer के जो आप answer लिखते हैं इसके number अगर आपको ज्यादा लेने ने तो आपको technical word बहुत ज्यादा लेखने पड़ते हैं अगर आपने वो word समझ लिए तो सिधी सी बात हो जाएगा सतना और पन्ना वो दो सबसे ज्यादा diamond मिलता है वहाँ पर किसानों को खेत में तक diamond मिल जाते हैं अलाकि अगर diamond आपको मिलता है तो शर्त ही है कि आपको diamond Indian government को सोपना पड़ेगा सरकार आपको 20% जो उसकी valuation होती है market में उसका 20% आपको दे देगा जब वो sale होता है उसके बाद ऐसा कहीं सारा लोगों को फाइदा भी हुआ है सर्वादिक वन वरत वाला ख्षयत्र सबसे ज़्यादा वन मद्यपदेश में ही है पुरे भारत में उसके अलमा जो साम में आपको बताया था राश्त्री पार्कों का राज किताबों में दो चीज स्लेखिए वया व्य मैं आपको बता दू सर्वाधिक राश्त्री पार्क यानि नैश्चनल पार्क और वन्यजीव अभ्यारन में वाला राज स्को बला गया है बहली लाइन preach तो राश्ट्री पार्क में सबसे आगे मद्धिप्रेश तो बनता है कि सबसे जादा वाइलाइप सेंक्शूरी जिसको हम लोग हिंदे में बोलते हैं वन्य जीव अभ्यारन यह सबसे जादा किस राज में है तो यह सबसे जादा मिलेगे आपको केंदर शाशित पृदिश ज गया होगा जो मैंने आपको बताया है और धीदे नोट भी करते चलेएगे राजधानी मद्यपदेश की भोपाल है भोपाल राजधानी कब बनाएगी क्यों बनाएगी यह कहानी हम लोग राज्यपुनर गठन आयोग जब मैं आपको पढ़ाऊंगा भी इसके बाद जेनरल प परण हो थे और उसमय इंडिया डिवाइड हो रहा था इंडिया में रियासत या लग लग हो रहती इसमय इंडिया को यूनाइट रखने के लिए यह डिसीजन लिया गया था जो नेक्स चीज़ आपके सामने आ रहे है यह है आपकी भारत में भारत एक भू आवेश्थित रज्ज है मद्यप्रदेश एक भू आवेश्थित रज्ज है भू आवेश्थित का मतलब क्या होता है हम समझ लेते हैं देखिए भू आवेश्थित का मतलब होता है कोई भूमी भूमी का कोई भाग या कोई देश चारो तरफ से भूमी से घिरा हो या अन्य देश या अन्य राज्य से घिरा हो समझना इस बात को वह क्षेत्र वह राज्य या वह देश जो चारो तरफ से भूमी से घिरा हो Land Locked Country, Land Locked State या Land Locked Territory ये शब्द इस्तमाल की जाते हैं भूआवेश्टित देश, भूआवेश्टित राज या भूआवेश्टित क्षत्र उसको कहते हैं तो मद्यपदेश का अगर अगर मेब देखते हो तो मद्यपदेश किसी भी तरह से समुद्र से सीमा साजा नहीं करता है और नहीं मद्यपदेश किसी भी दूसरे देश से सीमा साजा करता है अब यहाँ पर जड़ा सा confusion मैं आपको खतम कर देता हूँ वो देखे मैंने कहा भूअवेष्ठित राज वह भूमी वह क्षित्र जो चारो तरब भूमी से गिरा हो उसको अम लोग बोलते है लेकिन मैर में आप देख पा रहे होंगे की तोटल भारत में पाच भूअवेष्ठित राज है पाँच भुआविष्टित राज्य जो है ये है अपका मद्यप्रदेश जो येलो कलर में दिखाए दिया गया है जैस्ट उसके साथ में जो मद्यप्रदेश से अलग हुआ है जैस्ट गर बिहार से अलग होके बना है आपका जारखंड और सबसे नीची जिस आपको मिलेगा यह है अभी हाल ही मेल सबसे लास्ट राज्य जो बना था मद्यप्रदेश का भरत का वहे तैलंग घाना जो आंद्यप्रदेश से अलग हुआ था वही आंद्रपदेश जो 1953 में तामिल नाडू से लग हुआ था उसी आंद्रपदेश से दोबारा कोना लग हो गया तेलंगाना लग हो गया तो ऐसा नहीं कि एक राज्य कर एक बार तूट जाता तो दोबारा नहीं तूट सकता एसी कहीं संभावना है जिससे राज्य के कहीं बार टुकडे हो सकते हैं राज्य के टुकड़े होना देश की एकता और अखंडता पर प्रहार नहीं है। देखिए MPPSC जो मेंस की तयारी कर रहे हैं जो प्रीभी देने वाले हैं वो ध्यान से सुन ले कि मैं हर एक क्लास में आपको क्वेश्चन दूँगा और उस क्वेश्चन पर हम लोग next day बात करेंगे लेकिन जो क्वेश्चन में आपको इस क्लास में दूँगा उस क्वेश्च क्लास में हम लोग उस क्वेश्चन पर बुलेट पॉइंट से मेल उसके आंसर लिखाना शुरू करूँगा कि इसके आंसर क्या क्या हो सकते हैं फिर आप अपने आंसर को सेल्फ रेटीफाई कीजिएगा कि क्या जो पॉइंट मैंने यहां पर बताए हैं आपने अपने अंस अंसर में लिखे हैं इस तरह से होती है अंसर राइटिंग असा नहीं कि आपको बेठा के लिखा दिया जाता है और पेरेग्राप में तो लिखना भी मत सीधे सीधे बुलेट पाइंट दिमाग में रखो और उसको लिखो और उसको एक्स्प्लेइन करना शुरू कर दो मैं बताऊंगा देरे देरे आप लोग आएंगे शुरुवात की हैं हम लोगों ने तो देखिए मैंने बताया कि भारत में टोटल पांच राज्य ऐसे हैं जो भू आवेश्थित राज्य हैं मद्यपदेश, छतिसगर, जारखंड, तेलंगाना और सबसे चोटा भू तो यह लेंड लोग कंट्री है मद्यपदेश और सबसे चोटा कुंसा है तो अब देख सकते हैं कि अब कौशन इसमें यह है कि भू आवेश्थित का मतलब जो जो जोग्रफी में डेफिनेशन बनाए गई वो यह बनाए गई कि वाक्षयत्र जो चारो तरप से भूमी से घ भूमी से घिलाएगा लेकिन यहां पर इसका डेफिनेशन अलग करना पड़ेगा वह राज्य जो चारो तरप भारती राज्यों से घिरा है उसको भूलेंगे भू आवेश्थित राज्य क्योंकि एससे में तो राजस्थान भी भूवेश्थित हो जाता है क्योंकि इसर पा the state is called landlocked state उसको भुआवेश्टित राज्य कहेंगे मैं रिखाल से definition clear हो गए होगी आपको तो यहां पर यह इतने राज्य हैं हर्याना, मद्यप्रदेश चतिसगड तेलंगाना और जारखंड यह 5 राज्य से जो भुआवेश्टित राज्य है अब इसमें से हम लोग और भी कोशन बना सकते हैं आपको दिखी रहे हैं सारे राज्यों सारे राज्यों के नाम भी में बता देता हूँ हलागी हम लोग MPG के पढ़ रहा है लेकिन भारत के सभी राज्यों की जानकरी होना बहुत आउशक है आपको बता है यह जो एडिया है सबसे उपर काये हलागी जो खटा हुआ एडिया है यह तो पाकिस्तान ओक्जुपाइट कश्मीर है पि.ओ.ए पाकिस्तान ओक्युपाइट कश्मीर है इसको हम लोग कैल्कुलेट तो करते हैं लेकिन हमारे पास नहीं लेने का कोषिश करेंगे तो हम भी बोलते हैं जब तक हमारे पास अमिज शाह है तब तक तु विश्वास है कि हो सकता है पी-ओ के हमारे पास आजे तो यह पी-ओ के ऊपर वला जी इससा है यह जो दिख रहा है को यह कश्मीर जम्मु एंड कश्मीर बोला गया और अभी 31 अक कश्मीर को राज जी का दर्जा हटा लिया गया है इसका मतलब यह है अब बात किस ने पुछ देखे थोड़ा सा समझना पॉलिटी को इसमें थोड़ा सा में इंवॉल्व करूंगा कि जरूरी है थोड़ा सा समझना जम्मु कश्मीर से में बाद फिर में MP में आ जाओंगा बुलाए गया कि जम्मु कश्मीर और लद्दाक दो अलग अलग union territory होंगे जम्मु कश्मीर राज्य है वहाँ की सरकार भी होती है लेकिन बोल कौन रहा है भारत का अग्रह मंतरी बोल रहा है बोल कौन रहा है संसद यह कर देशका मतलब संसद के पास वो power है तो पारलेमेंट कुछे नहीं कर सकती है यह ध्यान रखना हम लोग राज्यपुनर गठनायोग में इसकी कहानी के रोप में समझेंगे तो ठीक है तो जम्मु कश्मीर एक यूनियन ट्रेटरी यूनियन ट्रेटरी और लद्धा को बना दिया गए इस बात को ध्यान रखना 31 अक्टूबर को यह किया गया था और जम्मु कश्मीर में धारा 370 खतम कर दी गई है 31 अक्टूबर वो डेट क्यों चुनी के उसका एक रीजन है 31 अक्टूबर को एकता दिवस मनाते हैं लोग यूनिटी डे नैशनल यूनिटी डे किसकी याद मनाते हैं तो वह हम लोग मनात हैं सरदार वल्लब भाय पटल की याद में सरदार वल्लब भाय पटल वही व्यक्ति हैं जिन्होंने पूरे देश को एक कर दिया था एक ही करण किया था उन्हें भारत का विस्मार्क कहा जाता है और उन्होंने पूरे भारत को एक कर दिया था केवल एक रियासत जो है सबसे समस्या गस्ट चूट गए थी क्योंकि उन्होंने उसमें इन्वॉल्मेंट उनका नहीं था जवाल लाल नहरू का इन्वॉल्मेंट था वो था जम्मो एन काश्मिर जो उनका सपना था पूरे भारत का वो पूरा हुआ अभी जाकर के 31 सब्सक्राइब को 30 अक्टूबर को 30 अक्टूबर को यह होगा तो देट ध्यान रखना उसमें अफ्तिदारा 370 रहता दी गए उसको यूनियंट ट्रेटरी घोशित कर दिया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं मारे ख्याल से मद्यपदेश का परीश यह हम लोग कर चुके हैं मैंने कभी सारे नाम दे दिये हैं आपको उसमें से एक नाम मिसिंग था जो यहां पर लिखा हुआ है टाइगर स्टेट हर चार साल में टाइगर की सेंसस होती है ध्यान रखना पहली बार टाइगर की सेंसस सन 2006 में हुई थ हमारे पास लगबग 1000 कासपास ही टाइगर थे लेकिन दब 2006 के बाद 2010 में हुई तो कुछ 1700 टाइगर हुए 2014 में जब हुए तो थोड़ो हमारे पास टाइगर बढ़ गए थे 2019 में जो लास जो हमारी होती है sorry 2018 की जो लास सेंसस हुई चोथे नंबर की सेंसस में हमको काफी ज्यादा संख्या मिली है और लगबग 526 टाइगर तो खाली मद्य परदेश में है और 2967 टोटल टाइगर भारत वर्ष में है और जिसमें सबसे ज्यादा हमारे मद्य परदेश में है इसलिए माद्डेश को क्या नाम दे दिया गया टाइगर स्टेट norm ठीक है तो एक नवंबर 1956 को मद्धिबरेश का दिवाक्स दिवस मनाते हैं एक नवंबर डेट आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि एक नवंबर वही डेट है जिस दिन 36 गर मद्धिबरेश से अलग हुआ था तो मद्धिबरेश का अवकुल मिला कि दो दो बार पुनरगठन किया गया है दो बार रिस्टेब्लिश्मेंट हुआ है तो यह दोनों बार एक ही डेट पर हुआ था एक नवंबर को हलाकि एक नवंबर के बीचे कोई खासा रहस्य नहीं है फिर भी एक नवंबर एक अच्छा डेट है जिसको आपको ध्यान रखना प अच्छा डेटा हूं वाले टॉपिक में पूरी तरह से पढ़ेंगे समझेंगे लेकिन फिर बेना आपको बता दू कि मद्यपदेश कहां से कहां कितना हुआ हुआ है तो मद्यपदेश का जो भूगोल पार जब भी हम लोगों पढ़ना कि मद्यपदेश का अब भूगोल क मद्यपदेश कितना फेला हुआ है कोई भी राज जी है कोई भी स्टेट है तो हम लोग दो रेखाएं जो होती है भूगोल में इनको बोलते हैं आक्षांस रेखाएं और देशांतर रेखाएं मैं समझा देता हूँ what is the difference between आक्षांस और देशांतर रेखाएं for example यह हमारा globe है तो यह रेखाएं जो मानचित्र पर खड़ी खीची जाती है इसे vertical lines जो होती है इसको हम लोग बोलते हैं देशांतर रेखाएं it is called देशांतर रेखा और अगर कुछ लोग इसको English medium वाला देख रहा हैं तो इसको बोलते हैं कि लोग लोग लॉंगिट्यूडञ्स the lines which are draw vertically on the map are called longitudinal line वह रेखा है जो मानचित्र पर खड़ी कीची जाती है उसको हम लोग बोलते हैं देशांतर रेखा है और जो रेखा है मानचित्र पर आड़ी कीची जाती है मेरे रेखा है सब को दिख रहा होगा अच्छा से बोलते है तो बिख लएक है जो रेखेके मानचित्र पर खड़ी कीची जाती है उस रेखा हो को Landesregierung बोलते है देशांतर रेखा है तो these are sorry, actions रेखा है तो these are latitude Line and the another one is Longitude Line तょ latitude आगर मैं किसी भी राज्य को बनाना चाहूं तो मैं एक लाइन ऐसे खीच देता हूं, एक लाइन ऐसे और एक से, इसके बीच में जो भी होगा कोई भूखन्द होगा, तो मैंने जब चार लाइने खीची तो इसके बीच में आ गया अपका मध्यप्रदेश अब इसको calculate करना कि मध्यप्रदेश कहां से कहां तक बिलोंग करता है तो हमने जब देखा कि नीचे देखा कि यह 21 डिगरी 6 मिनट 21 डिगरी 6 मिनट और ध्यान रखिए 60 मिनट अगर आ तो इसको एक डिगरी में convert कर देना चाहिए 60 मिनट बराबर होता है एक डिगरी 21 डिगरी 6 मिनट में से शुरू होता है और आपका खतम हो जाता है 26 डिगरी 30 मिनट उत्तरी आक्षांस यह आपका है उत्तरी आक्षांस तो यह भी आपका क्या है 21 डिगरी 6 अंश उत्तरी आक्षाण्स आप में से कहीं सारे लोग सोच रहा हूंगे कि उत्तरी आक्षांस जो है यह उत्तरी आक्षांस जो शब्द लिखा गया है यह नीचे तो साउथ होता है फोलवस जो क्लास कर टिख की आप लोग यह जानकार हो अप लोग यह जानते होंगे आप समझते हूंगे 0 डिगरी को विश्वत रेखा बोलते हैं इकवेटर कहते हैं और इकवेटर की ऊपर का जो हिस्सा होता है उसको हम लोग बोलते हैं नदन हैमिस्पियर हिंदे में उसको बोलते हैं उत्री गोलार्ड तो भारत उत्री गोलार्ड में इस्तित्र है और अगर इस लाइन को भी मैं 0 degree मानलू ये भी 0 degree होती है भुगोल में आपने जरूर पड़ा होगा इसको हम लोग मानेत समय रेखा कहते हैं 0 degree से उदर वाला है जो हिस्सा होता है पूरा ये वाला इसको हम लोग बोलते हैं पूर्वी गोलार्द और उपर वाले हिस्सा को बोलते हैं हम लोग उत्तरी गोलार्द तो भारत पूर्वी ये उत्तरी उत्तरी में आगा और भारत पूर्वी पूर्वी में आएगा बातों सह लिग्हा veлуш उसका जब भी कैलुकुलेशन करेंगे आक्षांस रेखा हैं तो जो आक्षांस रेखा हैं पढ़ेंगे वह हमेशा पढ़ेंगे उत्री आक्षांस रेखा जो आपकी है यह आपका 74 degree और 9 minute east longitudinal line यह का मतलब होता east यानि पुर्वी देशांतर रेखा और 82 degree 48 minute यह भी क्या होती है पुर्वी देशांतर रेखा होती है और यह सबसे आखरी वाला जो राज जी होता न उससे टच होके जाती है उसकी boundary है और आपको mention भी है इस मेव में अगर आप देख रहे हैं तो मद्द्विदेश में सबसे उत्तर वाला जो राज जी हो आपका मुरेना है सबसे दक्षिन वाला जो राज जी हो आपका बुर्हान पूर है जो महारास्ट से टच करता है जबकि सबसे वाला जो राज जी अपका अली राज पूर और सबसे पूरब में जो राजshop है वो आपका क्या है सिंगरोली चार राज जो के नाम बिल्कूल याद रचने पढ़ेंगे सिंग्रोली पहले जीला नहीं सोरी राज जी बोल दिया मैंने जीले हैं सारे के सारे शमा करें तो सिंग्रोली वो जीला है जो सीधी से लग हुआ था हम लोग पढ़ेंगे इसको भी कि कौन सा राज्य कब बना तब को यह चीज तो क्लियर होगी होगी कि लेटिट्यूड लाइन और लोंगिट्यूड लाइन में क्या अंतर है और क्या कारण है कि मद्यपरदेश में नीचे वाली लाइन को भी नौर्थ लेटिट्यूड यानि उत्तरी अक्षांस रेखा बोला गया और उपर वाली लाइन को भी उत्तरी अक्षांस रेखा बोला ग करते हैं according to world map हम लोग यहां विलोंग करते हैं एशन कंट्री है भरत ठीक है तो यहां तो सब क्लियर हो गया आपको जो दिखाया गया है अब यहां से में में भी कॉशन आया हुआ है अगर आप प्रीवियस यह कोशन को अच्छे से पढ़ेंगे देखें दो चीजें MPPSC वालो या MP, Constable या अन्य सभी एक्जाम के त्यारी करना है तो दो चीजे सबसे महत्यपूर्ण होती है पहला syllabus देखने से यह पता चल जाता है कि हमारी गहराई कितनी हमें कितना आता है और हमें कितना पढ़ना यह दो चीजे करनी होती है और दूसरा होता है कि अगर आपका अपने प्रीवियस एयर के question को पड़ा है तो जाहिर सी बात है कि आपको पता होना चाहिए कि मध्यपदेश जो है अपने परिक्षाओं के मध्यम से किस तरह का आपसे knowledge लेना चाहता है तो बहुत जरूरी है कि आप प्रीवियस एयर के question paper जरूर टेली कर ले यह बहुत important question है यहां से कई बार question यह रटने वला रहता है कई सारे question कई बार question पूछा गया है Tropic of Cancer जो कि भी हाल ही में मैंने आपको बताया है Tropic of Cancer क्या होता जरूरा पहले उसको समझ लेते हैं फिर हम लोग बात करेंगे इस मुद्दे पर Tropic of Cancer क्या होता है Tropic of Cancer को हिंदिम बोलते है करक रेखा और Tropic of Caprican क्या होता है मकर रेखा क्या होता है Equator क्या होता है विश्वत रेखा क्या होता है एक basic geography का part है जो मैं यहां पर touch करने वाला हूँ इसको समझ लेते हैं देखिए अगर में यह अगर यह globe है पूरा विश्व है globe है अगर इसको मैं इसे नॉर्मली पढ़ना चाहूँ तो क्या पढ़ूँ गोला है प्रत्वी एक गोल है प्रत्वी जियोड शेप की है प्रत्वी गोली तो है वही तरह से गोलता नहीं बोल सक गोलता है लेकिन जियोड एक word से इस्तेमाल करनाता है कि प्रत्वी जियॉड ृचैप की है थیک है तो यह अगर पूरा गोला है अगर मैं इसको बीच में से काड़ देता हूं ऐकर किसी गोले को में बीच में से कार्व देता हूं तो मुझे दो आधे-धे गोला अधे मिलते होती है north इसको बोलते है south west और east अब इसलिए बात है जो उपर वाला गोलाग होगा उत्री गोलाग और दक्षिन वाला को हम लोग बोलेंगे दक्षिन हो गया होगा आपको तो क्लास बहुत धीरे आराम से चलेगी समस्या नहीं होगी बिलकुल समझने में बस विश्वास रख विश्वत रेखा क्या नाम दिया गया विश्वत रेखा या इक्वेटर लाइन या इसको एक और नाम दिया था हिंदी में भूमध्य रेखा विश्वत रेखा गूमध भूमध्य रेखा और एक्वेटर यह तीन नाम इसको दिये गये हैं अब देखे जीरो डिग्रे के ऊ जाहिर सी बात है, अगर मैं कोई लाइन ड्रो करता हूँ जीरो डिगरी के उपर, तो इसको मैं कैसे पढ़ूँगा, इसको मैं पढ़ूँगा, देखिए, विसे मैंने भी आपको बताया था कि ऐसी आडी रेखा है होती है, उसको मैं बोलते आक्षांस रेखा है, ऐसी खडी जाहिर सी बात इसका नाम होगा, उत्तरी आक्षांस रेखा, विश्वत रेखा को हम लोग पढ़ते हैं, जीरो डिगरी आक्षांस रेखा, क्योंकि वो जीरो डिगरी पर है, तो विश्वत रेखा की ऊपर जो भी लाइने खिची के हम लोग उसको पढ़ेंगे, उत्तरी आ हाफ उत्री अक्षान्स रेखा, नौर्ट लेटिट्यूड लाइन, मेरी खाल समझ में आ गया होगा अपको, तब अगर मैं उत्तर, यानि अगर किसी रेखा के साथ में उत्तर जुड़ा हुआ है, तब को ध्यान आ जाना चाहिए कि एक्वेटर के उत्तर में वो रेखा है, व इस ट्रॉपिक आप कैंसर, और ये ट्रॉपिक आप कैंसर जो आपके रेखा है, ये भारत से होकर गुजरती है, मैंने आपको अभी बताया था, कि भारत ऐसा देश है, जो उत्तरी गोलार्ग में इस्तिदेए, दक्षिनी गोलार्ग से तो मतलब ही नहीं है, फिर भी मैं ल 23.5 degree की लाइन होती है, दक्षिनी गोलार्ग में जो 23.5 degree जो लाइन होती है, उसको बोलते है, मकर रेखा, जो लोग इस रेखा को देखने की सोच रहे हैं, तो आपको रेखा नहीं दिखेगी, क्यों? क्योंकि रेखा है, इमेजनरी लाइन से किवल मेप में खिज जाती है, इंको देखा नहीं जाता है, आभास ही रेखा है, बस मेपिंग करने के अधाशुषे इनको बनाया जाता है, तो लोग समझत हैं, मकर रेखा, 야प कर्क रेखा ट्रॉपिक कर्क रेखा यह दोनों रेखा इफ्जान से पात करो हैं, अगर में दक्षिनी अक्र से आख्शांस यहां है, जीरो डिग्री से उपर है तो जीरो डिग्री भरस से निकलती है, न साड़े तीज डिग्री दक्षिन वाल यह नहीं मकर रेखा भी भरस से गुजरती है, तो इन तीन इंपोर्टंट लायन में से कौनची लायन गुजरती है, इस ट्रॉपिक अप कैंसर करकरेखा और करी साना बच्चे सोचते कि साड़े तेजी क्यों लिया गया और दूसरा डिगरी नहीं मिला गया तो इसका कारणी यह है भूगोल में आपने पड़ा होगा कि प्रत्वी अपने अक्षपर साड़े तेजी डिगरी जुकी हुई है तो जुकाओ कोन कितना हो गया साड़े तीज डिगरी इस वजए से अरे तेजी डिगरी को इंपोर्टेंस दिया गया है क्योंकि सुर्जी कभी बी करकरेखा और मकररेखा से उपर या मकररेखा से नीचे कभी जाता नहीं है शुर्य इन दोनों रेखाओं के बीच में दुलन कर और that is the reason why seasons are changed, यही कारण है कि season change होते रहते हैं, ठीक है, ओके आगी बात करते हैं हम लोग, किसे ने लिखा है, virtually, ओके गुड मॉर्निंग to all of you, गुड मॉर्निंग, फिर से बात कर लेते हैं, तो करकरेखा मद्यपदेश से गुजरती है, और एक बात बता दू करकरेखा खाली मद्यपदेश से ने गुजरती है, पुरे भारत से गुजरती है, भारत के मेप में एक बार इसको मैं बता दू कि कहां से गुजर रही होती है, यह भारत का मेप है, आपकी करकरेखा यहां से से गुजर रही हैं करकर एक आपकी यहां से गुजर रही है यह गुजरात राजिस्थान मद्पदेश चतिसगर जारखन ट्रिपूरा और मिज्रम इन राजियों से गुजर रही है है बहरत का मेप सबसे चलगए नगरत बाधकी दूसरी दुनिया के कोई वेस्ट बेंगॉल ये आपका हो गया त्रिपुरा और ये आपका हो गया मीजोराम मीजो मिजोराम त्रिपुरा मिजोराम तेग्णि ये वाले राज्यू को हमको भूलना नहीं चाहिए सबसे इंपोर्टन राज्य होते हैं क्योंकि कई पर हैं करन्ट अफ्रेसर रिलेट कोशन पूछे जाते हैं मैं आपको वता तो ओलंपिक में जो सबसे पहला मेडल इस साल लेकर के आई थी 2020 टोक्यों ओलंपिक में मीरा बैन चानू जो थी मीरा बाई चानू जो थी वो लेकर के आई थी और पूछा जा सकता है कि उनका संबंद किस राजिस है वेसे तो राजिस संबंद बहुत कम खिलाडियों का पूछा जाता है लेकिन ज्यादा तर उन खिलाडियों का संबंद जरूर पूछा जाएगा जो नौर्थिस्ट स्टेट से बिलों करती है मनीपूर की रहने वाली है मेरी कौम भी मनीपूर क जो सबसे अच्छा पहली जिम्नास्टिक थी जिसने फूर्थ पोजिशन प्राप्त की थी ओलंपिक में री ओलंपिक में काफे चानाम था उनका दीपा कर्मा कर जो त्रिपूरा की थी हो सकता है कोशन आजये अपको ज्याना एकि भारत के आठ रज हैं जहां से करकरेका तो राज्यों याद रखने हैं है हमें तो सारे के सर है 28 states के नाम याद है सबी नाम तो उनको पता होगे लेकिन फिर भी इसमें इंपोर्टन क्या है पूछ लिया कि बताईए कि राज्यों को क्रोनोलोजिकल ओर में जमाईए सही करम में जमाईए कि राज्य पश्यम से पु पूरा मिज़रम उल्टा पूछेगा पूरू से पश्यम तो उधर से इधर कर देना कि आपके हाथ में हैं तो यह आठ राज्य है उसमें से दो राज्य से हैं जिनकी राजधानी से भी पासे स्थ्रू होती है कोस्टन भी पूछा गया है कि भारत की भारत के वो कौन से राजधानी से करकरेखा गुजरती है तो दू राज जाते हैं फिर से मुद्धे पर आ जाते हैं हम लोग जल्दी से यह आगया आपका करकरेखा तो मद्धवरेश के टोटल 14 जीलों से निकलती है 14 जीले मद्धवरेश के कुछ इस प्रकार है जो आपके यहां पर colored form में दिये गए हैं और उपर नाम भी लिखेगा अगर आपको इसमें नाम नहीं दिख रहे हैं तो नाम उपर दिखें यहां पर ऐसे chronology नहीं जिसमें सबसे पश्चिम का जीला जो है वह है रतलाम उसके बार आपका अजेन आता है देखें मेप में थोड़ा सा यहां पर confusion रहता है अगर आपको मेप क्लेरली दिखता है तो यह जो आगर मालवा जो जीला है उसके नीचे आता है शाजापूर में जो लाइन खिची 2013 में 16 अगस 2013 में आगर मालवा शाजापूर से अलग हो करके नाया जीला बना था एक और बात मैं आपको क्लेर कर दूँ कि जीले नए बनाने का राइट्स जीला पुनर गठन आयोग के पास में है जो कि राज्य सरकार बनाती है नए राज्य बनाने का जो अधिकार है वो सं के पास में only parliament has power to create form new state और ये article number 3 में लिका सविधान में constitution जो है वो provide करता है ये power to the parliament तो parliament को power देता है कि नए रज्यो का निर्मान किया जा सकता है हम लोग पढ़ेंगी इसको भी आगे रतलाम उज्जेन आगर मालवा ये तीनों मालवा वाले एरिया है इवन राजगर भी मालवा एरिया है राजगर सिहोर भोपाल तो सब जानते ही है विदिशा राइसेन सागर दमोह कटनी जबलपूर उमरिया और शहडोल जो भी लोग पढ़ रहे हैं अगर आप notes बना रहे इस तरह के comment आप ना लिखें payment की बात आप payment अलग से कर लें मुझे लगा कोई समस्या आप बता रहे हैं ठीक है बात करते हैं इसमें दुबर आ जाते हैं ये कुछ राज्य हैं जो आपके चाउदा राज्य है जो मद्धिश से होकर जाते हैं चाउदा जीले है जो जो आपके ऊपर लिखे ख़हे हैं याद रखने के लिए थोड़ा सा रटना पड़ेगा देखिंगे मद्धिपर्देश में अशान है कि सब चीजे दिमाग में इसे घुज जाएगी थोड़ा सा मद्धिबदेश को मेप को बार बार देखो जिस चीज़ को मैं लोग बार प्रश्चाइब आपका राजगर्ड आगर्मालवा उज्जन रतलाम आगर्मालवा उज्जन रता राजगर्ड जो लोग मद्द्रदेश से बिलाउं करते हैं उनके लिए रटना आसान हो जाता है क्योंकि यह आपकी मात्रभूमी है और यहां से आपको जानना होई यह सम क्योंकि आपको अपने वाले जो फैमिलियर नेम होते हैं जल्दी याद रहता है अभी में किसी यूके वाले आप किसी फोरेंडर की नाम ले दू दस नाम तो मुश्किल से दो या चार नाम आप लिख पाओगे या याद रख पाओगे तो रीजन क्या है जो नाम हमारे फै छी जांबाई मापते हैं तो सबसे उत्तर में जो जीला है वह आपका मूरेना पढ़ता है सबसे दक्षण में अपका बुर्हानपूर पढ़ता है तो इह तो यहां खिचा गया अक्श्वल में यह हैं यहां तक किचा जाता है यह तो डूरी खीजी गई है 605 क्योट्र लंबाई है देखिए यहां चोड़ाई की छब्न का इस तमाल नहीं किया जाता मद बित्सकी लंबाई उत्तर से दक्षिन और मद ब्दित्सकी लंबाई पूर्व से पश्रिम बोला जाता है न की चोड़ाई भूले आता है लंबा चोड़ाई इसमें नहीं होता यह चीज औभजैक नहीं है तो लंबा ही है लेकिन अगर आप बुलो कि उत्तर से दक्षिन तो मद्धबर इस उत्तर से दक्षिन कम लंबा है यह केसे पता चला कैसे नाप लिया को नापने आल तो कुछ है वगा नहीं जाता है इसको नापते हैं लोग लेटिटूड लॉंगिटूडनल लाइन से नाप जाता है लेकिन आक्षांस रेखाएं थोड़ा से इसी हो जाती है देखिए आक्षांस रेखाएं एक दूसरे के परिलल होती है ऐसे बिलकुल सामांतर चलती देशांतर रेखाएं तो ऐसी होती है काटती एक दूसरे को देशांतर रेखा राक्षांस रेखा यही तो अंतर है कि देशांतर रेखा है एक दूसरे से मिल जाती है आकर इमे जाकर करके जो आपको इम्मेब दी, हमने ये, देशांतर रेका, एक दूसरे से मिल जाती, आक्षांतर रेका, एक दूसरे से कभी नहीं मिलते, दो लाइन जो कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती, दो लाइन जो कभी एक दूसरे को काटती नहीं है, उन लाइन को हम बोलते हैं, सामानांतर रेखा हैं parallel lines तो latitude lines are parallel lines आक्षांस रेखा हैं सामानतर रेखा हैं तो इसलिए कभी एक दुसरे को कारती नहीं है और जो रेखा है सामानतर रेखा हैं उनके दोनों के बीच की दूरी हमेशा बराबर होती हैं distance between two latitude lines are always equal if it is parallel है तो हमेशा equal होगी तो यह मालो एक डिग्री है जीरो डिग्री है जीरो डिग्री और एक डिग्री के बीच की जो distance है वो हमेशा होगी याद रखना है इसको 111.37 किलो मीटर 111.37 किलो मीटर जायर से बाते हमने अभी पड़ा है कि मुष्टार 21 डिग्री से लेकर 26 डिग्री तक ही ज corona रेखो इकिस डिग्री चैंचय से 26 डिग्री एक सक विस्तार है इक किस और 26 मंतर कितना और हो गया पांच डिग्री का अंतर करते हैं अब मोटे तोर पर चे डिगरी पांच डिगरी भी जोड़ लेते हो तो 111 इंटु 5 करोगे तो लगबग 600 के आसपस आप पहुच जाओगे एक्यूरेट डाटा चाहिए तो आपको वह अंच जो मिनिट है उसको भी जोड़ना पड़ेगा तो आप आराम से उत्तास ल पड़ेंगे फिलाल ये है मद्यबरेश का पश्चिम से बीच की दूरी यानि सबसे उदरवाला राज है अली राजपूर और सबसे इधरवाला जो राजज हैं अपका सिंगर्व़ली आली राजपूर प्रोडेश सिंगर्वशनि के बीच में जो तो तीस मिनिट का डिफ्रेंस आता है आधे गंटे का अंतर आता है टाइम में हम लोग एक क्लास में भूगोल शुरू करूँगा मद्यपरदेश का उसमें डेफिनिटली बात बताऊं कर कि हम लोग टाइम कैलकुलेट कैसे करते हैं मैं आक्षांस देशांता देखाऊंगों बार-बार बात करूँ इसलिए क्योंकि आपका कॉंसेप्ट यहां पर क्लियर होना चाहिए ठीक है बाकी किसी को सुनने में समझने में कोई तकलीब हो तो बिल्कुल बहुत बोल दीजिए मैं आपके कमेंट लगा तर पढ़ रहा हूं सर कंटेंट कहां मिलेगा में भी स्ला आपके जो कमेंट पर हूं लोग बात करें लास में 29 जो पंगला मिंट में डूंगा आपसे चर्चा करेंगा कि क्या समझ्वा सब्सक्राइब करेंगे पहले इससको क्लियर करो मध्यपरदेश आपके सामने हैं, नंबर सबसे बड़ी काई संभाग होती है, संभाग कही सारे जीलों का एक बड़ा सा डिवीजन होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं संभाग, जिसमें दो जीले, तीन जीले, चार, पांच, नो जीले तक मद्यपदेश में देखे गए हैं, इंदोर और जबलपूर संभाग सबसे बड़े-बड़े संभाग है, आठ नो जीले उनके पास में है, उसके बाद आपको जीले की बात के तो टोटल जीले बावन हो चुके हैं, और हाल ही में जो 2018 में नया जीला बना है, निवारी जीला, टीकमगड से अलग करके निवारी जीले को नाया जीला गोजित किया गया है, और मैं आपको बता दू, निवारी जीला कहां पड़ता है, ये निवारी जीला आपका पड़ेगा, ये टीकमग पुराना है और यह वाला जो हिस्सा आपका निवारी जिला है जो बिल्कुल ललितपूर वाला जो एरिया है यूपी से टच करता है निवारी जिला नया जिला बना हुआ है तो बावनवा जिला वो है तो अगर आप लोगों ने करेंट अफरेकन यूज पढ़ रहे होंगे तो अलगी कोवीड चल रहा है इस वज़े से बात पर चर्चा नहीं हुई होगी सरकार इस बात पर चर्चा कर रही है एक और नए जिले का प्रस्ता आग आ चुका है प्रस्ता करने की मांग चल रही है प्रस्ताविद भी किया गया विदान सभा में सरकार चर्चा कर रही है डेटा लगबग लगबग नया वाला है किताबों में पुराना डेटा मिल सकता है मिस मेच होता है तो एक बार कंफॉर्म कर लीजेगा साइट से मध्यपदेश की वेबसाइट से कंफॉर्म कर सकते हैं आप गवर्मेंट की वेबसाइट होती जिसमें वो इन्फो प्रोवाइट करवाते हैं लेकिन फिर भी जो नए वाले डेटा है वो दे दिये के दस संभाग हैं पावन जीले हैं तहसीलों की संक्या आपकी किताबों में कम दी गई होगी तीन सो तेर गाउं है 54903 गाउं है अला कि किताबों में यहां पर भी कम दन संक्या दी गए ती गाउं की संक्या 54903 गाउं है अगर आपको किताब में एक वर्ड मिलता है आबाद गाउं तो आबाद गाउं अलग होते हैं और नॉमल गाउं अलग होते हैं आबाद गाउं वो गाउं हो जाहां पर 10 Count bear लिद्यूतिकरत हो चुका हो जिस गांँ में वो तैका है वो आबादरिगायगा जिस गांवे सटक विवस्ता है मतलब !! वन्हेल सरस्न अगर वहां पर निद्मित हो गें तो उसका आबाध गां तक क्ये तहीं ल kingdom at ग्रहांँ की संख्या में और ग्रामपंचात की संख्यहं में हमेशा हर ग्राज में राता है कुरें झांडर को तो नगर निगम बढ़ चुके है अभी रहाल ही में 218 में बढ़े थे दो नगर निगम एड करना है आपको प्लस टू करना है और दो नगर निगम बढ़ चुके है तो total नगर निगमों की संख्या भी 18 हो चुकी है तो दो कुण कुण से वो भी ने लिख देता हूं भिंड और दतिया लेकि भिंड और दतिया वो दो नगर पालिक आये थी जिनको 2018 में नगर निगम गोशित कर दिया गया है तो पहले नगर पालिकों की संक्या 100 हुआ कर देती दो माइनस करेंगे 98 हो गया यह सही डाटा है और यहां पर आपका 18 राइट आएगा लिखने की बावा ने आखरी जीला पंचाय जो बनाए गई वो निवाडी जीला पंचाय थे देकि निवाडी से कोशन आता है कि निवाडी जो जीला बनाया गया था इस जीले में कितनी तहसिले है निवाडी में तीन तहसिले है तो खुद निवाडी है एक प्रत्वीपूर है और ती जन्पत पंचायत 313 है और ग्राम पंचायत 3922 है ग्राम पंचायत का डेटा भी आपको किताबों में अलग मिलेगा और आप में से अगर कोई लोग व्यक्ति जानना चाहता है कि कौन से किताब से पढ़े तो मद्यपदेश से संबादित कई सारी राइटर कई सारी पब्लिकेशन अच्छे सी किताब निकालते हैं लेकिन अगर आपको सही डेटा पढ़ना है तो मद्यपदेश हिंदी गरंत अकादमी की प्रस्टक आती है जो खुद मद्यपदेश गवर्मेंट लॉंच करती है तो यह बात तो माननी पड़ेगी कि उसका डेटा सही होना चाहिए बले उसमें डेटा कुछ भी दिया हो लेकिन मद्यपदेश अकादमी की को हिंदी गरंत अकादमी की गवर्मेंट बुक है तो गवर्मेंट बुक के डेटा माननी रहते हैं फोर एक्जांपल अगर मानलो कोई इक्जाम में आपको एक क्वेशन आपने ही सही किया और उस आयोग ने गलत कर दिया चूकि आपने वो क्वेश्चन NCRT में तो मद्देश्की नहीं होती हिंदी गरंत अकादमी की पुस्तक से एक ऑथेंटिक पुस्तक से पढ़के आपने किया था उस पुस्तक में वही सही है जो आपने लगाया है लेकिन आयोग ने उसको गलत करार दे दिया तो इस बेस पर आप हाई कोट में अपील कर सकते हैं क्योंकि आपका अदिकार है लेकिन हाई को तभी आपकी बात को संध्यान में लेगा जब आपके वास ऑथेंटिक बूक होगी क्योंकि यह चोडर राइटर चल रहे है अशकार मार्कें में बहुत सारी किताबे हैं यह कोई ऑथेंटिक नहीं है, इनकी बाते मान्य नहीं होती है, ठीक है कहीं से data उठा कर लेते हैं, लेकिन रही data माइन हो जो data होगा वो government की authorized website पे डलाओगा या उसकी books है, तो ऐसी books से पढ़ो जो काफी सही हो, और वैसे भी class के साथ साथ notes बनाते चलेंगे, तो may be आपको काफी ज़रा फाइदा ह उसकता है तो ग्राम पंचायत किताबों में 23006 ग्राम पंचायत दी वी है लेकिंग पंचायतों की संख्या बढ़ चुकी है 30,922 ग्राम पंचायते हैं कुल संभाग देखिए हम लोग जनरल परीचे बढ़ रहे हैं ज्यादा समझ परेशन होने की ज़रोद आपको नहीं है सिद्धर सिंपल से जनरल आम लोग बढ़ रहे हैं आपको इंटरेस्ट आना शुरू होगा तो गोल में आपको इंटरेस्ट र होता है उसका हम लोग संभाग बोलते हैं कहीं सारे राज्यूस में होते हैं MP हिंद ग्रंतकादमी की बुक कहां मिलेगी यह अगर आप कपिल जी अगलाब मद्यपर्देश से बिलॉंग करते है तो आपको मद्यपर्देश की किसी भी बुकिस्टाल में मिल जाएगी इन दोर में सबसे हैं चहांद मिल सकती हैं यह बहुत बुक कुझा बहुत को आया वहां पर सर्च करना मिल जाएगी जहां पर बहुत ज़्यदा हब बना हुआ है MPPSC का अगर आप बोपाल में है तो MP नगर वहां का हब है जहां मिल जाएगी आपको बुक्स काफी सारी दुकान है बोपाल में हैं संभाग की बात करें तो यह आपके पास सामने 10 दस दिविजन है जिसमें से आपका संभाग है भोपाल चंबल ग्वालियर इंदोर जबलपूल नर्मदापुरम देखिए जो होशंगाबाद संभाग है जिसमें तीन जीले हैं हर्दा बेतुल होशंगबाद एक तो सप्शन नया संभाग है दूसरी बात कि होशंगाबाद संभाग का नाम होशंगाबाद संभाग से बदल दिया गया और बदल के रख दिया गया नर्मदा पूरम संभाग नर्मदा पूरी यही से उकरन गुजरती है तो इस वीज़े से हो सकता है वहां के लोगोने इसको नर्मदा की किनारे बसा हुआ है पूरा और वैसे भी होश में को उत्तर मिल जाए लेकिन आखरी की 15 मिट में मैं आप से बात करूंगा अच्छे से बात करूंगा जो भी आपकी समझ से आप लिख करके भेज़ सकते हैं अभी आप इत्मिजान से देखिए क्या आपको मिल रहा है देखिए आपका जो संभाग अगर जीला वाइस पूछ लिख लृइ के कवाँ लिख देखिए अजन देखिए क्षिज यू आपका के क्यों है पंद आपका जिस आपको से पाइस यह संभाग कुछ वह भाइब की से स्टेख संबाग को नहीं के विखेए उर इस है और अंडक्षिन का जिला कौन सा क्योंचा का से अज़र से पूर पूर्व का संभाग कौन सा है तो अगर इस तरह का भी question पूचा तो आपके सामने आंसर है अगर आप से पूछा गया यह वला संभाग कोण सा है तो आपका आपका अशर होगा तो इंदोर संभागी दक्षिन का भी सबसे दक्षिनतम संभाग मिलेगा और सबसे उत्तर का संभाग जो आपका है वो यह आपका मुरेन चंबल संभाग जो मुरेना भिंड और शोपूरु से मिलकर बना है तीन जिलो से मिलकर है बना है लेकिन शुक्कि निवाडि बन चुका है तो निवाडि जनसंख्या में भी और खशत्रफल 5bवन जिले है जीलों लेकिन कब जब यहां से कोई national high के गुजर रहा होता है question कहीं बार पुछे गए है मेरा बस analysis previous year के question से ही है previous year के question में यह पूछा गया है कि मालो NH7 जो गुजर रहा है आला कि आज कल वो NH44 हो चुका है NH44 अगर गुजर रहा है तो कौन्कौन से जल्व गुजर रहा है NS 3 अधर गुजर रहा है चार option नहीं होगा थोड़ा सा deep मैं पढईनी की जडरुवत है जो की हम लोग परिवा excitement में पढ़ेंगे तो वहां इसकी जरुवत पढ़ सकती है जरुवत नहीं पढ़ेगी जरुवत एक जिक पर पढ़ती है कि मद्धिपर कहीं सर राज्यों से गिरा हुआ है टोटल पांच राज्य हमारे आसपास है जिसके मोलग बात कर लेते हैं यह आपका UP, यह आपका राजिस्थान, यह आपका गुजरात, यह आपका महाराष्ट्रा, और जो सबसे इधर वाल राज्य है वापका है, CG 36 गड़, मद्ध्यप्रडेश की जो सबसे इधर गुजरत सबसे सबसे कम सबसे करता है, इतना जल रखना, मध्यवास के 14 जिले है लगबक जो यूपी से सीमा आजा करते हैं तरह कि दो ही जिले हैं जो गुजराज से सीमा आजा करते love बात मध्यवल्गे सी जो प्रेषने ज浏 है को आधी बात की जो मध्य पूच लिया कि जब अगर आपको पूरे राज्यों की जानकारी है तो आप बिल्कुल बता देगी कि अविभाजत मद्यपदेश कितने राज्यों से घिरा हुआ था यूपी यूपी एक सिंगल राज्य है यूपी राजस्थान गुजरात महाराष्ट तो अल्रडी मद्यपदेश में था ही उसके अलावा ये जुड़ा हुआ था अपका उडिशा बिहार आंध्रप्रदेश नहीं में तिलंगाना का कि बात की जा रही थी अविभाजित मद्यपदेश की तो अविभाजित मद्यपदेश 2000 से पहले था तो जब मद्यपदेश से त्रदितरिज़गर अलग नहीं हुआ था उस समय न तो जारखंड बना था, जारखंड भी 2000 में बना था, मद्यपदेश के कुछ दिन बाद ही जारखंड राज्य को बना दिया गया था, जारखंड भी बना था और उत्राखंड भी बना था, हम लोग उसकी बाद भी कर लेंगे, 2014 में, दो जून 2014 को सभसरही आगरे वला राज्य तो 2014 में बना था, अवीभाजित मद्यपदेश के बात हम लोग 2000 के पहले की कर रहा है, तो उसमें न तो तो तेलंग खाना का जिखर कर सकते हैं, न जारखंड करता हैं, बिहार था, तो अवीभाजित बन्यपदेश कितने मद्धिपदेश अपनी सीमा साजा करता था आप इसका अंसर इस तरह से लिख सकते हैं ठीक है नेक्स बात करते हैं वापस से जो लोग कॉमेंट कर रहे हैं घबराइए बिल्कुल मत में बस थोटी तरह में आपके पास आने वाला हूं आपसे बात करूंगा किस तरह से आपको पढ़ना है क्या करना है घबरानी जरूत नहीं मैं अपना मेंस का कोशन भी आपको लिखाऊंगा इसका अंसर आपको लिख क प्रेशन थो होती है और प्रडारंबिक परिक्षा में एक प्रशन स्देव बाता है मफा से夏 Rock आप 17 heures पॉपलिशन सेंसर्स की पहली बार उती उने सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार थे मध्य भारत था एक ग्वालियर इंदौर वाला रीजन था भोपाल स्टेट था उसमें तो अलग अलग चीजों से मिलकर बना था विंदी प्रदेश भी था मध्य प्रदेश में पहले तो इन सब को मिला करके मध्य प्रदेश एक नाम दिया गया था इस अंकल्पना बाद में आई मध्यवेश की जन फॉन क्या की बात कर ले तो साथ करोड़ 26 लाग 26,809 जन संक्या स्थाधना मध्य पड़िस में घ्राम को अलग लग पर्सेंटीजज दिया गया है और जल्डी से मुझे कमें आपकी कमेंन्ट पर आजाता हूं एक व्षिण यहां से मैं पूछ रहा हूं पिर मैं वापस लिए कुलासं से हैं बजह बता हैं कितने हैइसें लोग यह जांते हैं कि st का मतलब यह होता है और का मतलब यह होता है क्या मतलब होता है अनुसुचित जाती का और अनुसुचित जन जाती का मैं आपके आंशर पढ़ यह दोंगा तो कि हम लोग ढगे बढ़ जाते हैं तोदे कि मंतलब यह को है ठीक अब बाराल भारत में A.C. के जन संक्या जादा है, A.C. के जन संक्या सबसे जादा अगर किसी राज्य में है तो वो है उत्तर प्रदेश, A.C. की सबसे जादा जन संक्या, अनुसूचित जाती वाला राज्य है, जबकि मद्यपरेश अनुसूचित जन जाती वाला राज्य है, और मंदल कमिशन ने पहले डिसाइड किया था, 1992 में जब पहली बार, इंदरा सहानी का केस आया था, सुप्रिम कोट ने भी बोल दिया था, लीगल करार दे दिया गया था, कि एजुकेशनली और सोचल बेकवर्ड क्लासे को आप दे सकते हैं, 27% परसंट रिजर्वेशन प्रोवा सकते हैं, लेकिन परसंटेज के हिसाब से, पापुलेशन के परसंटेज के हिसाब से, मद्यपरदेश में तो अबीजी की पापुलेशन पहुचादा है, फिर भी, 14% था पहले और लगातार मुद्दे आ रहे थे, सुप्रिम कोट में याची का दायर की जा रहे थी, तो उन ही है, ही ध्यान रखना, 27% ठीक है, उसके बाद आपका AC का रिजर्विशन भी क्लियर उस दिन आया था कि यह 15% मिलेगा, और AC का रिजर्विशन जो है, वो 20% मिलेगा, AC का रिजर्विशन कितना मिलेगा, 20%, 15%, यह, परसेंटेज की हिसाब से, वैसे भी भारत में ऐसा कोई फिक्स नहीं है, सब राज्यों में अलग-अलग परसेंटेज है, अगर आपसे पूछे का कि OBC का कितना दिया गया है तो OBC का रिजर्विशन 27% लिमिट एफिक्स है, लेकिन अगर पूछा कि ST का रिजर्विशन कितना दिया गया है, तो ST और SC का रिजर्विशन जो है, यह, डिपेंड करता है, पॉपुलेशन रेश्यो पर, कितना पॉपुलेशन उस राज्य में है, जितना पॉपुलेशन 21% ST है, यह तो अभी है, डिजर्विशन पहले कर दिया हुआ है, 15% डिया हुआ है, 15.61 है, 21.08 है, तो फिर भी 20% डिया जाता है, तो अगर 100 सीत है, तो 20 उनको चले जाएगी, 15 उनको चले जाएगी, 27 उनको चले जाएगी, बचे हुए सीत है, जैरल केटिगरी यानि UR में बढ़ जाती है मैं आपको बता दू कि इंद्रा सहानी केस 1992 जब आया था तो सुप्रिम कोड ने क्लिरिफाई किया था कि आरक्षन गलत नहीं है लेकिन आरक्षन सीमाओं में बंधा रहे तो जड़ा अच्छा रहेगा उन्होंने क्लियर किया था कि आरक्षन की जो सीमा है ये पूरे नेशनल दिया जाती है पूरे इंडिया में अब नए ने ग्रूप उभर कर आते हैं अगर वो दबाव बनाते तो उनको अरक्षन बिल्कुल दिया जाता है ये बात कर रहते हैं इनकी पूरुशो और इस्त्री की संख्या में डिफरेंस जाता थो नहीं है लेकिन फि महिलाओ की संख्या काफी कम है यहां देखे तो ग्रामेरिक शत्रों में पूरुशो की संख्या दो करोड़े कतर लाग चैलिस अननचा सजा 388 है आप लोग पड़ पा रहा होंगे परिस्त्री की संख्या दो करोड़े चावन लाग आठ जार सोला है डिफरेंस देखोगे य यानि लिंगा अनुपात इस्त्री और महिलाओ पूर्शो की संख्या मंतर साब से का मंतर आपको मिलेगा अली राजपूर जाववा बालागाट जिन रिजिन में अनुसूच तजन जाती और अनुसूच जातियों की संख्या जादा है इसका मतलग पड़े लेखे होने से श ठीक है ठीक ठाक है लेकिन बाकि जो लिटरल राज्य है जो काफी पड़े लिखे है वहाँ पर लिंग अनुपात काफी नीचे चला गया है तो इसमें यह तो बोल सकते कि एक बड़ा फेक्ट है कि हम जानते ना कि हम लोग सोनोगफी करा करके लिंग परिक्शन करवा सकते ह अब यह करता है हम क्या आसपास के सभी देशों में यह होता है पूरे एशया में महिलाओ के संक्या काम है बाकि यूरोप में देखो के तो महिलाओ के संक्या पुरूशों से काफी ज़दा है यहां बरत अबर आ जाते हैं उन लोग मद्यबदेश की सीटों की बात करें तो मद्यबदेश में राज्यसभा की टूटल 11 सीट से राज्यसभा के चुनाओ हर दो साल में होते ध्यान रखना राज्यसभा के चुनाओ हर दो साल में होते लेकिन राज्यसभा का जो भी मेंबर राज्यसभा का मेंबर बनता है उसको कारेकाल 6 साल का दिया जाता है यह पॉलिटी में जब भी आप पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाए कि इसा क्यों होता है राज्यसभा में थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं आपको पुरे भारत की बता देता हूं आपको राज्यसभा की सीटे 11 है और इलेक्शन होते हैं in every two year इलेक्शन होते हैं एलेक्शन परफ़र्फॉर्मड इन every two year प्रत्य दो साल में राज्यसभा के इलेक्शन होते हैं क्या कारण है कि दोई साल में होते हैं छे साल का कारेकाल है तो फिर कैसे पूरा होता होगा देखि यह हुआ था पहली बार जब 1952 में 1952 में पहली बार जब तो दो साल के लिए चुना गाता है तो समझना ओक इसको आसान आसान भशा में पहली बार जब राजेसुबा की चुना उय था तो one third member को चुना गया था for two year और एक बटा तीन सदस्यों को चुना गया था for four year चार साल के कारेकाल के लिए चुना गया था पहली बार क्योंकि चकर चलाना है आपको और one third, the remaining one third member are elected for six year और जो बचे हुए one third member है, remaining one third member है उनको चुना गया था छे साल के लिए, अब मुझे बता है 1954 में चुनाव होंगे के नहीं होंगे बिल्कुल होंगे 1954 में चुनाव होंगे और चुनाव होंगे तो जिन लोगों ने दो साल का कारेकाल पूरा कर लिया, one third people again elected ये एक बटा तीन सदस्य लोग दोबारा चुनाव के लिए आएंगे या तो यहीं सदस्य दूसरे भी आ सकते हैं तो दो साल बाद एक बटा तीन लोगों के लिए चुनाव होते हैं हर दो साल में एक बटा तीन लोगों का ही चुनाव होना है ध्यान इस बात कर रखना है अब एक बटा तीन लोग दोबारा चुन करके आएंगे ये गए नए आए लेकिन कितने साल के लिए आएं छे साल के लिए आएंगे अब जो नए मेंबर चुन करके आएंगे दोबारा वो 6 साल के लिए आएंगे और फिर 1956 में ये भी लोग अपना कारेकाल पुरा कर लेंगे दिन अगेन जब लोग आएंगे चुनकर के तो वो कितने साल के लिए आएंगे छे साल के लिए आएंगे थोड़ा सध्यान दीजेगा इस बात पर कि छे साल कारेकाल मिल जाएगा लेकिन जब 1960 का चुनाव आएगा नेक्स तीर में तो यह चे साल वाले अश्टियान अपना कारेकाल पूरा कर चुछी। यानी हर 김醉 Ard偌r伊 तो सालने चुन करके आएंगे राज़्य सवावा होता है कभी भी राज्य सवाख खाली निए होगी सारा चुनावर्य साथ क्राय राज्य सवाग गिर जाएगी सब्सक्राइगी इमर्जन्सी कंडिशन में संभालने के लिए कोई नहीं होगा, इसलिए इस समस्य यह किया है, मैं रिखाल से सब लोग को क्लियर हो गया होगा, कि क्या समस्य थी यहां पर, तो राज्यसभा की सीटे मददपृष में 11 कौन कौन सी सीटे क्या क्या है, उस पर चरशा मत कीजिए क्लास के दुरान कोन कोन है, अभी क्या है क्या नहीं है, क्योशन बिलकुल आया हुआ है, कि मददपृष राज्यसभा में महिला कौन थी, देखिए, लोग सब्हा की टोटल हमारे पास में 29 सीटे हैं, 29 सीटे हैं लोग सब्हा की, और 29 सीटों में से, ST और SC के लिए रिजर्वेशन दिया गया है, 2008 में यह रिजर्वेशन बढ़ाए गया थे से पहले कम था, रिजर्वेशन टोटल रिजर्व सीट की संक्या कितनी हैं, लोग सब्हा में 10 संक्या दी गई हैं, ठीके, यह हमारे सविधान में भी दिया गया है, अगर आप लोग सब्हा में संक्या, विदान सब्हाओं में संक्या, तो 330 पड़ो गया ताब कि लोग सब्हा में नुषिज जाती और जन जाती की संक्या, 2008 में परी सीमन आयोग बनाया गया था, डी लिमिटेशन कमिशन, वैसे भी जब देश का सविधान लाग किया गया था तब प्र लोक सभा की सीतों की संख्या है वो कौन cancel क्या संख्या के अधर पर है तो this is longer current सब्सक्रोड जंसेंग हो चुकि हैं? हमारे देश की सबसे बड़ी समस्थिया कहना नहीं चाहिए लेकिन ज्याईट आंशर है सबस्दूभ कि सबसे बड़ी इस सब्सक्रोड जंसें है यह हम लोग नहीं जाये बोल सकते publically एस्ति की जो है इसका याद करने का ट्रीक है धर्म खर बेतु तोड़ा समय ने इसको बनाया है धर्म खर बेतु जो आद्वी धर्म नहीं करता है जो आदनी लगा तरह पाप करता है उसको हम लोग सेजेशन दे सकते है धर्म कर बेतु मैंने इसको कर को खर कर दिया है क्योंकि मुझे आज से जीला देना है द से मतलब होता है अपका धार जीला र से मतलब होता है रतलाम जीला म से मंडला ख से खर गोन बे से बेतुल तो क्या कौन कौन से होगे आपके धार रतलाम मंडला खर गोन और बेतुल यह जो छे जीले आपके हैं यह छे के छे जीले जो है इसमें आजाएंगे आपके स्वरी यह एस्टी के वाले जीले है बाकी यह जीले जो है आपके चार जीले जो एस्टी के मिलते हैं आपके मिलते हैं इसमें भेंड दगी इसमें इसमें त्वर ट्रिक बनाया गया ठीक थाक नहीं बेटता है लेकिन कोशिच करते हैं हो जाए तो उजेन में देवता की भीड टिकट नहीं समझेगा इसको उजेन में देवता की भीड टिकट नहीं इसमें एक राजे एक जिला छूट गया है शैडोल भी है कि भीड ठीक में नहीं पेट तक था ठीक था ठीक ठीक कर सकते इसको दीड से आपका भींड हो गया और टिकट से टीकम गड हो गया मैं थोड़ा से ट्रिक बताना चाहरा था कि इस तरह की ट्रिके आप इस्तिमाल कर सकते हैं तो बद्य बद्यस में एस्टी की सीटे कुन कुन सी उजेन, देवास, भिंड और टिकमगड अब यहाँ अब यह रिजर्व का मतलब क्या होगी खान्धार शहड wah यहाँ ससे नहीं है कि अस्ति की सीट bags यहाँ से 1 00 a यहाँ सर्क्षा का दौन है फिक्स कर दिया गयार्टिकल 332 देखiums Herrn ह uw अलग अलग व राज्यूं में अलग लग रहेगी मत्यृटेश में सीट is 47 in at 37 35,ました बता है था कि ST की संख्या मध्यपश्च पर ज्यादा है तो अब हम लोग आते हैं आपकी बातों पर जो हम लोग कर रहे हैं comment section पर बात करते हैं बाकी यह symbol symbol हम लोग next class में इसको देखेंगे एक जैसे मैं comment पढ़ रहा हूं उससे पहले मैं आपको question लिखा जैता हूं को है ठीक है तो question लिखा दूँ जल्दी से मुझे आप comment box में यह दे दीजिए कि हां मैं question बोल दूँ जल्दी से अब लोग लिखने को तयार है MP PST मैंस में आ सकता है question say yes clear picture नहीं आ रही है board की जी ओके ठीक है तो आप question लिखी है मद्य प्रदेश से 36 गड़के अलग होने के कारणों की चर्चा कीजिए एक बार फिर से question में बोल देता हूं मद्य प्रदेश से 36 गड़के अलग होने के कारणों की चर्चा कीजिए मद्य प्रदेश से 36 गड़के अलग होने के कारणों की चर्चा कीजिए प्रदेश है झाल